आशुतोष शुक्ला की रिपोर्ट, DDNews.
और भारत की Direct Benefit Transfer यानी कि सीधे खाते में पैसे ट्रांसफर करने की प्रणाली को दुनिया भर में व्यापक पहचान मिली है और इसके जरिए सरकार की तमाम योजनाओं का लाभ लोगों को सीधे मिल रहा है। 2014 के बाद डीबीटी में योजनाएं जोड़ने के बाद सरकार करदाताओं के करीब 3 लाख करोड़ रुपए बचाने में सफल हुई है। आपको दिखाते हैं तकनीक के प्रयोग से सफलता की ये विशेष कहानी।
भारत की Direct Benefit Transfer यानी सीधे खाते में पैसे ट्रांसफर करने की प्रणाली को दुनिया भर में व्यापक पहचान मिली है। इसके जरिए सरकार की तमाम योजनाओं का लाभ लोगों को सीधे मिल रहा है। डीबीटी विभिन्न सरकारी योजनाओं के लाभों को सीधे लाभार्थियों के खाते में हस्तांतरित करने के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का फायदा उठाता है। तमाम रिपोर्ट्स से संकेत मिलते हैं कि तिरपन मंत्रालयों की 310 सरकारी योजनाओं में लाभार्थियों तक पहुंचने के लिए डीबीटी का उपयोग किया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक डीबीटी के कारण करीब एक दशमलव एक चार प्रतिशत जीडीपी की बचत होने का अनुमान है। 2014 के बाद डीबीटी में योजनाएं जोड़ने के बाद सरकार करदाताओं के करीब 3 लाख करोड़ रुपए बचाने में सफल हुई है। गरीब परिवारों को सार्वजनिक वितरण प्रणाली के जरिए सब्सिडी वाले अनाज उपलब्ध कराने में भी डीबीटी का उपयोग किया गया है। हालांकि डीबीटी की शुरुआत 2013 में हुई थी, लेकिन 2017-18 के बाद जनधन, आधार और मोबाइल के साथ इसकी पूरी क्षमता महसूस की गई थी। डीबीटी के जरिए सरकार पेंशन, LPG की सब्सिडी के साथ अन्य प्रकार की सरकारी योजनाओं में मिलने वाले फायदे को सीधे लाभार्थियों तक पहुंचा रही है। डीबीटी से पहले गरीबों को अपना हक पाने के लिए बिचौलियों के दरवाजे खटखटाने पड़ते थे। उन्हें अक्सर लौटा दिया जाता था या उन्हें लंबी कतारों में घंटों इंतजार करना पड़ता था। इससे उनकी गरिमा को ठेस लगती थी और उन्हें सम्मान नहीं मिलता था। यानी डीबीटी ने गरीबों की गरिमा को बनाए रखने में मदद की है। Bureau report, DD news.
और चलिए अब बात करते हैं।